हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ pcc online आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। बहुत सिंपल तरीका है, वीडियो को पूरा देखिएगा। अब इसकी ज़रूरत सबको पड़ेगी जिसके पास भी पासपोर्ट है, job के लिए जाना है तो सीख के रखिए, काम देगा। गूगल में जाना है, गूगल में जाके आपको लिखना है passportseva, इंडिया का जो passportseva पोर्टल है वहाँ पे आपको जाके लॉगिन करना है। इस तरह से पेज ओपन होगा। जब आप passportseva सर्च करेंगे, पहले वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। इस तरह से पेज ओपन होगा, इसको कट कर लेना है। यह है भारत सरकार का मेन पोर्टल। अब यहाँ पे आपको लॉगिन कर लेना है। सेकंड वाला ऑप्शन एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन, इसके लिए आपका आईडी पासवर्ड होना ज़रूरी है। अब जो लोग नए हैं, जिनका यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं है, उनको पहले बना लेना है। कैसे बनाना है, ये फर्स्ट वाला ऑप्शन पे जाके बनाना होता है। इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो आपको मिल जाएगा, उस वीडियो का हेल्प लेके आप बना लेना। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद पेज कुछ इस तरह से ओपन होगा। लॉगिन आईडी मांगा जा रहा है, लॉगिन आईडी आपको डाल देना है। मैं डाल देता हूँ अपना लॉगिन आईडी। कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो मुझे अपना पासवर्ड डाल देना है। ये कोड भी यहाँ पे डालना है। अब लॉगिन पे क्लिक करना है। देखिए लॉगिन हो गया। अब मुझे pcc अप्लाई करना है। आपको सर्विसेज में जाना है। नीचे देखिए चौथे नंबर पे है apply for police clearance certificate, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से पेज ओपन होगा, apply for police clearance certificate PCC। दो ऑप्शन आपको मिलेगा, ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हो, फॉर्म को भर सकते हो, और ऑफलाइन भी आप भर सकते हो फॉर्म को डाउनलोड करके। तो ऑफलाइन कौन करेगा, मैं आपको ऑनलाइन ही बता दे रहा हूँ। उसके लिए नंबर वन यहाँ पे दिया हुआ है click here to fill the application form online, यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस तरह से पेज ओपन होगा। सारा डिटेल आपको पासपोर्ट के अकॉर्डिंग फिलअप करना है, ये बात याद रखिएगा। जैसा पासपोर्ट में है सेम वही चीज़ आपको फिलअप करना है। तो सबसे पहले मुझसे मांगा जा रहा पासपोर्ट नंबर, मैं डाल दूंगा अपना passport number. Date of issue, passport आपका इशू कब हुआ है, पासपोर्ट के ऊपर ऑलरेडी रहता है, वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद डेट ऑफ एक्सपायरी, पासपोर्ट आपका कब एक्सपायर होगा ये भी रहता है, ये भी आपको पासपोर्ट के अकॉर्डिंग डाल देना है। उसके बाद बोल रहा है प्लेस ऑफ इशू, पासपोर्ट आपका इशू कहाँ से हुआ है, तो मेरा रांची से हुआ, मैं रांची दे दूंगा यहाँ पे। आपका भी जहाँ से इशू हुआ वही डालना है। उसके बाद पूछ रहा है region, country for which pcc is required, आपका कौन सा कंट्री के लिए pcc की ज़रूरत है। यहाँ पे बहुत सारा कंट्री का ऑप्शन है, आप सेलेक्ट कर लेना। एग्जाम्पल पे किसी को अगर सऊदी के लिए चाहिए तो मैं यहाँ पे सऊदी अरबिया सेलेक्ट कर लूँगा, ये सऊदी अरबिया।
उसके बाद पूछा जा रहा है purpose for which PCC is required. PCC की ज़रूरत कई चीज़ों के लिए पड़ती है, तो जो लोग काम के लिए आएंगे वो तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, employment, employment visa, work permit, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है क्योंकि हम लोग को वीज़ा के लिए pcc चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इस तरह से पेज ओपन होगा, एप्लीकेंट डिटेल्स, आपका सारा डिटेल फिलअप करना है। यहाँ पे गिवन नेम में पहला नाम आपका डालना है जो पासपोर्ट में रहेगा, मेरा है शानवर। सरनेम में सरनेम जो रहेगा मेरा है अंसारी, तो मैं अंसारी। जेंडर, आप मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, मैं लड़का हूँ तो मेल सेलेक्ट कर लूँगा। Place of birth, village, town, city, आपका जहाँ पे जन्म हुआ है पासपोर्ट में रहता है जो एड्रेस, वही आपको डालना है। तो मेरा विलेज है चौड़ा, तो मैं ये चौड़ा डाल दूंगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, पासपोर्ट में जो डेट ऑफ बर्थ है वही फिर से फिलअप करना है। उसके बाद पूछा जा रहा है सिटीजनशिप ऑफ इंडिया बाई, आप इंडिया के नागरिक कैसे हैं, जन्म से हैं या फिर आपने लिया है, तो जन्म से हूँ तो ये बर्थ ये सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद देखिए ऑप्शनल है, पैन कार्ड अगर है तो पैन कार्ड का नंबर देना है, वोटर आईडी कार्ड अगर है उसका भी नंबर देना है, अगर ये नहीं भी है कोई दिक्कत नहीं है। एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर लीजिएगा, पैन कार्ड और वोटर आईडी कार्ड में पासपोर्ट के हिसाब से ही आपका नाम वगैरह सब कुछ रहना चाहिए, अगर अलग रहेगा तो फिर दिक्कत हो सकती है। उसके बाद है एम्प्लॉयमेंट टाइप, आप क्या करते हो, आप अभी काम कर रहे हो या फिर क्या है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है नॉट एम्प्लॉयड वाला ऑप्शन, जो लोग वीज़ा के लिए pcc करवा रहे हैं, अभी आप काम नहीं कर रहे। उसके बाद मैरिटल स्टेटस, पासपोर्ट में जो रहेगा वो आपको सिलेक्ट करना है कि आप शादीशुदा हैं या सिंगल है। सिंगल है तो सिंगल, पासपोर्ट में मैरिड है तो मैरिड। उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आप कितने पढ़े लिखे हैं या फिर पढ़े लिखे नहीं हैं, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ग्रेजुएट एंड अबव, जो लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं इंटर के बाद तो उनको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जो लोग सेवेंथ पास आउट है या फिर उससे भी कम है, मतलब पढ़े लिखे ही नहीं है, उनको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जो लोग टेंथ किए हैं या फिर टेंथ के बाद इंटर करके छोड़ दिए हैं वो ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, या फिर टेंथ के बाद किसी ने अगर डिप्लोमा किया है तो वो ये सेलेक्ट करेंगे। डिप्लोमा के बाद अगर किसी ने डिग्री किया है बीटेक वगैरह तो वो ग्रेजुएट में आता है, वो ये ऑप्शन सेलेक्ट करना। बिटवीन एट एंड नाइन्थ, अगर किसी ने आठ नौ क्लास ही पढ़ाई किया तो ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आधार नंबर इफ़ अवेलेबल, अगर आपके पास आधार है तो आधार का नंबर डाल सकते हो, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नीचे I agree को येस कर लेना है, सेव my detail पे क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। ओके, देखिए ये एप्लीकेशन नंबर आ गया, यहाँ पे सेव हो गया। अब आगे का प्रोसेस बताता हूँ। नीचे आ जाना है, नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना आपको, ये नेक्स्ट। फैमिली डिटेल, अब ये भी फॉर्म आपको फिलअप करना है। Father's legal guardian, given name, first name, middle name, आपका फादर का नाम यहाँ पे डालना है। उसके बाद मदर नेम में माँ का नाम लिखना है, तो मेरा माँ का नाम है पारेशा। उसके बाद legal guardian given name if applicable, यहाँ पे आपको अपना गार्जियन का नाम लिखना है। तो यहाँ पे मैं अपना गार्जियन में अपना फादर का नाम लिख दूंगा। मेरा फादर, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फादर अभी हयात में है तो उनका नाम लिख दूंगा। अगर किसी का पेरेंट्स हयात में नहीं है तो आप अपना भाई का भी लिख सकते हो। उसके बाद इसको भी सेव कर लेना है, यहाँ पे सेव my detail, ये भी सेव हो गया। फिर से नीचे आना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। प्रेजेंट रेसिडेंशियल एड्रेस, अभी जहाँ पे आप रहते हैं वो एड्रेस आपको डालना है। House number and street name, तो आपका घर का नंबर डालना है और गली मोहल्ला का नाम लिखना है। अगर किसी का घर का नंबर नहीं है तो आप अपना मोहल्ला का नाम लिख सकते हो। विलेज, टाउन, सिटी, आपका गांव या फिर शहर जो भी है वो यहाँ पे लिखना है। स्टेट आपका कौन सा है, मेरा स्टेट है झारखंड, तो मैं झारखंड लिख दूंगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है, डिस्ट्रिक्ट है मेरा सरायकेला खरसावां, तो मैं ये सेलेक्ट कर लूँगा। पुलिस स्टेशन पूछा जा रहा है, तो ये ऑटोमेटिक आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। ये मेरा है तिरुल्डी, तो ये तिरुल्डी में सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद है एरिया पिन कोड, वो आपको डाल देना है यहाँ पे। उसका नीचे मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर आपका खुद का होना चाहिए, घर का, किसी और का नहीं। टेलीफोन नंबर में भी आप मोबाइल नंबर ही डाल सकते हो। मेल आईडी, वही मेल आईडी देना है जो आपका खुद का मेल आईडी है, इसमें आपको नोटिफिकेशन वगैरह मिलता है। उसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है is permanent address available, तो इसको येस कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे एक और सवाल आपसे पूछा जाएगा कि आपका जो परमानेंट एड्रेस आपने डाला है वो सेम है प्रेजेंट में या फिर चेंज है, आप कहीं और रहते हैं। अगर आप अभी कहीं और पे हैं तो नो करके वो जहाँ पे रहते हैं वो फिलअप कर लेना। अगर सेम है तो इसको येस ही रहने देना। उसके बाद फिर इसको भी सेव my detail पे क्लिक करके सेव कर लेना है। ये पॉपअप आएगा, उसको ओके कर लेना। इससे आपको एसएमएस का अपडेट मिलेगा मोबाइल नंबर पे, तो इसको ओके कर लेना है। चलो ये भी सेव हो गया। फिर से नीचे आना है, नेक्स्ट पे जाना है, इसको भी ओके कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए अदर डिटेल्स में यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आपके ऊपर कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड वगैरह है क्या, जो कोर्ट में केस वगैरह चल रहा है। अगर चल रहा है तो यस यस करना है, होने से pcc तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। अगर नहीं है तो ये नो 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 करके आपको आगे बढ़ना है। ये सब में नो नो कर दीजिएगा। उसके बाद सेव my detail पे क्लिक कर लीजिएगा।
ये भी सेव हो गया। अब नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे जाना है। ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आ गया कि आप एग्री कर रहे हो, ये जितना भी जो कुछ भी आपने फिलअप किया सब कुछ सही सही किया है। प्लेस में आपको लिख देना है जहाँ पे आपका passportoffice है उसका नाम, ये रांची। उसके बाद डेट रहने देना है, I agree, इसको टिक कर लेना है, इसको भी सेव कर लेना है। ये सेव कर दिया मैं। अब आगे आपको I agree कर लेना है और सबमिट फॉर्म पे क्लिक कर देना है। ये सबमिट फॉर्म, आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। अब आगे का काम आपको करना है। आगे क्या करना है, आपको पेमेंट करना है और अपॉइंटमेंट का जो डेट आएगा उस डेट पे जाना है passportoffice में। यहाँ पे आप प्रिंट भी कर सकते हैं, अपना एप्लीकेशन का जो रिसिप्ट होता है उसको यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं। ये देखिए ये ऑप्शन है, सेकंड वाला ऑप्शन। तो मैं आपको दिखाता हूँ पेमेंट अभी कैसे करना है। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन पे जाना है, पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट, इस पर क्लिक करना है। इस तरह से पेज ओपन होगा। देखिए आप दो तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, चालान से भी ऑनलाइन भी। तो आप ऑनलाइन ही पेमेंट करो, ये सबसे बेस्ट रहेगा। तो पहले वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लेना, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे देखिए पॉपअप आ रहा कि you have not taken an appointment, हम लोगों ने अभी अपॉइंटमेंट लिया नहीं है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब मुझे यहाँ पे अपॉइंटमेंट सेलेक्ट करना है, तो लोकेशन में मैं रांची सेलेक्ट कर लूँगा, पासपोर्ट सेवा केंद्र रांची, मेरा रांची है। आपका जो भी रहेगा वो आप सेलेक्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। उसके बाद आ, ये देखिए कैप्चा दिया हुआ, इसको मुझे डालना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पे देखिए दिया हुआ है मेरा अपॉइंटमेंट डेट कब का मुझे मिल रहा है, 30 सितंबर 2022 का, 30/9/2022। इससे पहले मैं नहीं ले सकता, यही डेट पे मुझे जाना पड़ेगा। हालांकि डेट को मैं आगे बढ़ा सकता हूँ, चेंज कर सकता हूँ, उसके लिए यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करके आप चेंज कर सकते हो। देखिए पहले ये सब बुक है, तो इस तरीके से आप डेट सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आगे के लिए आपको पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। अब पेमेंट के लिए रिडायरेक्ट किए जाएंगे। ये आ गया पेमेंट करने का ऑप्शन। पेमेंट करने का देखिए कई ऑप्शन है। नेट बैंकिंग है तो नेट बैंकिंग का आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लेना है, एसबीआई का है तो यहाँ से, आधार का है तो यहाँ से, कार्ड से अगर करना है आपका एटीएम है उससे भी कर सकते हो। अगर आप गूगल पे फ़ोन पे चलाते हैं, यूपीआई पेमेंट करना है तो यहाँ से भी कर सकते हो। तो अभी लोग गूगल पे फ़ोन पे ये सब बहुत यूज़ करते हैं, तो मैं यही ऑप्शन बता दे रहा हूँ। यहाँ पे जाना है आपको, यहाँ पे देखिए मेरा डिटेल आ गया, सब कुछ मेरा दिखा रहा है कि मैं pcc के लिए कर रहा हूँ, 500 का है, मेरा नाम दिखा रहा, कौन सा ऑफिस के लिए, सब कुछ आ रहा है यहाँ पे। अब मुझे नीचे आकर के क्यूआर कोड ले लेना है, ये क्यूआर कोड ये क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा, इस पर मुझे स्कैन करके पेमेंट कर देना है। बस हो गया पेमेंट। इसका रिसिप्ट मुझे निकाल लेना है। निकाल करके जो डेट वहाँ पे दिखाया था तीस सितंबर, उस डेट पे मुझे जाना है passportoffice में। passportoffice जाने के लिए मुझे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए? डॉक्यूमेंट्स वो लोग आपका पासपोर्ट और आधार कार्ड मांगते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा जितना भी आपका डॉक्यूमेंट्स रहता है पूरा फाइल लेकर के आप जाओ, कोई दिक्कत नहीं होगा। जो भी उनको चाहिए आप उनको दिखा दो। वहाँ पे ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, थोड़ा बहुत आपको काउंटर पे टाइम लगेगा, उसके बाद आपको घर भेज दिया जाएगा। फिर मैक्सिमम तो टाइम लगता है एट वीक्स का, दो महीने का टाइम लगता है, pcc आ सकता है मैक्सिमम टाइम वो लोग बोलते हैं, लेकिन एन एवरेज वन वीक टू वीक में आ जाता है pcc का आपका क्लियरेंस रिपोर्ट। तो वीडियो को शेयर करके बाकी दोस्तों को भी ज़रूर बताइए। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे।